युमना नदी पर निर्मान अधीन ओवर ब्रीज का कारे बंद होने से किसानों को ठानी पड़ रही परेशानी ये स्डीम को कारे जल्द शुरू कराने को लेकर सोपा ग्यापन किसानों ने अठाईस माई तक कारे के बारे में कोई संतोज जनक कारवाई नहोने पर दी अंदोलन की चेतावनी रादोर के इमननगर नगली गाट पर करोडों की राशित से बनने वाले दो प्रदेशों की सिमाओ को जोडने वाले ओर ब्रीज का काम लंबे समय से बंद पड़ा है जिसे लेकर किशेतर के एकसानों में भारी रोश है रोश सुरूब किशानों ने बुद्वार को मुख्यमंत्री के नाम SDM रादोर अमित कुमार को ग्यापन सो निर्मान कारे जल से जल पूरा कराये जाने की मांग की मही किसानों ने प्रशाशन कौल्टी मेटम दिया कि अगर 28 मई तक ओवर ब्रीज का निर्मान कारे शुरू नहीं हुआ तो क्शेतर के किसान प्रशाशन के खिलाब बड़ा निर्ने लेंगे ग्यापन सोपने के बावजूद पूरो जिला परिशद सदस्ते शिवकुमार संदाला ने कहा जब से यमना नदी में खनन शुरू हुआ तब से यमना नदी के बीच से उस पार जाने वाले असाई कच्चे रास्ते बंद हो गए वही खनन एजेंसियों के ओर से ज्वास्था ही रास्ते यमना नदी में बनाए गए वह बरसात के दुरान यमना नदी में अधिक पानी आने से तूट जाते हैं जिस कारण किसान यमना नदी के उस पार अपने खेतों में नहीं आ सकते वही नदी में अधिक पानी के कारण नदी के बीच में लगे बिजली लाइन के खंबे भी गिर जाते हैं बिजली की लाइन तूट जाती है जिस कारण क्यूब वैलो पर कई दिन तक बिजली आपूर्ती बाधित रहती है बिजली के भाव में फसले प्रभावित होती हैं अगली घाट पर ओवर प्रीज का कारे शुरू होने से शेतर के किसानों को आस जगी थी कि अब उन्हें परेशानी नहीं जेलनी पड़े ओवर प्रीज के रास्ते भाहसानी से अपने खेतों में आ जा सकेंगे ओवर ब्रीज के कंस्ट्रक्शन का कारे संबंदीत फर्म को दो वर्ष में पूरा करना था लेकिन कारे शुरू हुए करीब 6 वर्ष हो चुके हैं अभी तक कंस्ट्रक्शन का कारे अधूरा है बरसाती दिनों में किसानों को अपने खेतों में आने जाने में भारी परेशानी ह संदाला के कुछ ग्रामिन अभी अपिस में आये थे जिनका मैटर था कि जैसा कि आप सबुको पता इवना गिए अपर पीडेवली विभाग एक पुड़ बना रहा है तो उस संबंद भी यह सभी ग्रामिन यहां पिस में आये थे उस में समचेह को दो कौँ अपिस में आये जाए ज़से परवाया जैसे बारिज का सिदाने वारा है तो उसी कोरा प्रम्चया है थे जो भी समस्भंद भी ग्रामिन इसमें लेते हैं इस में क्या कर जाए हैं रिज़गी व्याज्वाग है तो उन सभी खाणियों से जल्ट से कलिया पर्सों में ही मिटिंग की जाएगी और जो भी यह मैटर हमारे सब्सक्राइब का हुगा तो यहां सो जाए जाए जाएगा और आगे का हुगा तो हम आगे जो भी हमारी कंपिटेंट होटी है उनसे सहयोकर की पुल आप करें तो नया पुल परस्तावीत है अंडर का स्ट्रक्शन है वो काम बंद हो गया बिलकुल इसके बारे में हमने ग्यापन दिया था बीस नुवंबर दो जार बाईस को डी एस पी रादोर को और उसके बाद 21 नुवंबर को मारी डी सी साब से मिटिंग होई थी जिसमें डी सी साब मारा लगा था संपरक एस डियम साब से और जो पी डॉटी वी वाग इसके काम को देख रहा है उससे भी लेकिन किसी अदिकारी ने हमारे को सिर्फ आसवासन दिया आज तक संतुष्ट नहीं किया पहले तो पुल का काम को सलो सलो चल भी रहा था अब तो बिलकुल बंद कर दिया और अब कोई रास्ता नहीं बचा क्योंकि इतने रवेन्यू के रास्ते हैं वो सारे माइनिंग वोड़े ने खोद दिये सिद्धा संपरक कोई है नहीं जो लोग अपने खित्तों में सिद्धा जाकर सकें एक मातर सिर्फ जो निर्मना दिन पुल है यही एक विकल्प पर खड़िया यमना के बीच में और वो भी पुल के साथ एक बोक्स बनेगा उसमें से गुजरनी थी लेकिन वो पुल अदू राओने के कारण और वो बोक्स ना बनने के कारण बिजडी भाग भी जो है उसको काम को करनी पा रहा तो हमारी यहीं मांगा है वहीं उसको तु लोग बहुत बड़ा डिस्टन लेंगे जो सरकार के पर बारी पड़ेगा